खुद से खुद की लड़ाई, अगर ये सपना नहीं तो क्या है? खुद ही मैं खुद को देखता हूँ, लेकिन फिर भी कभी खुद ही मैं खुद को नहीं देख पाता। अगर इन पंक्तियों का अर्थ आप समझ गए तो इस कहानी का अर्थ समझ जाएंगे। हमारी आज के podcast series में कहानी है मेरा दुश्मन, रचनाकार है कृष्ण बलदेव वैद। ये कहानी है खुद से खुद की लड़ाई की। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल eduशाला पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस podcast series में एक दुनिया समानांतर की कहानी मेरा दुश्मन, इसको हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। वह इस समय दूसरे कमरे में बेहोश पड़ा है। आज मैंने उसके शराब में कोई चीज़ मिला दी थी कि खाली शराब वह शरबत की तरह गट-गट पी जाता है और उस पर कोई खास असर नहीं होता। आंखों में लाल डोरे से झूलने लगते हैं, माथे की शिकनें पसीने में भीग कर दमक उठती है, होठों का जहर और उजागर हो जाता है और बस होशो हवास बदसूरत कायम रहते हैं। हैरान हूँ कि यह तरकीब मुझे पहले क्यों नहीं सोची। शायद सोची भी हो और मैंने कुछ सोचकर इसे दबा दिया हो। मैं हमेशा कुछ न कुछ सोचकर कई बातों को दबा जाता हूँ। आज भी तो मुझे अंदेशा तो था कि वह पहले ही घूंट में जायका पहचान कर मेरी चोरी पकड़ लेगा, लेकिन गिलास खत्म होते होते उसकी आंखें बुझने लगी थी और मेरा हौसला बढ़ गया था। जी में आया था कि उसी क्षण उसकी गर्दन मरोड़ दूं, लेकिन फिर नतीजों की कल्पना से दिल दहल कर रह गया। मैं समझता हूँ कि हर बुज़दिल आदमी की कल्पना बहुत तेज़ होती है, उसे हमेशा हर खतरे से बचा लेती है। फिर भी हिम्मत बांध कर मैंने एक बार सीधे उसकी ओर देखा ज़रूर था। इतना भी क्या कम है कि साधारण हालत में मेरी निगाहें सहमी हुई सी उसके सामने इधर उधर फड़फड़ाती रहती हैं। साधारण हालत में मेरी स्थिति उसके सामने बहुत असाधारण रहती है। खैर, अब उसकी आंखें बंद हो चुकी थी और सिर झूल रहा था। एक और लुढ़क कर गिर जाने से पहले उसकी बाहें तो लदी हुई ढीली टहनियों की सुस्त सी उठान के साथ मेरी ओर उठाई थी। मुझे इस तरह लाचार देखकर भ्रम हुआ था कि वह दम तोड़ रहा है, लेकिन मैं जानता हूँ वह मुझे किसी भी क्षण उछलकर खड़ा हो सकता है। होश संभालने पर कुछ कहेगा नहीं। उसकी ताकत उसकी खामोशी में है। बातें वह उस जमाने में भी बहुत कम किया करता था, लेकिन अब तो जैसे बिल्कुल गूंगा हो गया हो। उसकी गूंगी अवहेलना की कल्पना मात्र से मुझे दहशत हो रही है। कहा ना कि मैं एक बुज़दिल इंसान हूँ।
वैसे मैं जाने कैसे समझ बैठा था कि इतने अरसे की अलहदगी के बाद अब मैं उसके आतंक से पूरी तरह आज़ाद हो चुका हूँ। इसी खुशफहमी में शायद उस रोज़ उसे मैं अपने साथ ले आया था। शायद मन में कहीं उस पर रोज रोब गांठने, उसे नीचा दिखाने की दुराशा भी रही हो। हो सकता है कि मैंने सोचा हो कि वह मेरी जीती जागती खूबसूरत बीवी, चहकते मटकते तंदुरुस्त बच्चों और आरास्ता पेरास्ता आलीशान कोठी को देखकर खुद ही मैदान छोड़कर भाग जाएगा और हमेशा के लिए मुझे उससे निजात मिल जाएगी। शायद मैं उस पर यह साबित करना चाहता था कि उससे पीछा छुड़ा लेने के बाद किस खुशगवार हद तक मैंने अपनी ज़िंदगी को संभाल संवार लिया है। लेकिन ये सब लंगड़े बहाने हैं। हकीकत शायद यह है कि उस रोज़ मैं उसे अपने साथ नहीं लाया था, बल्कि वह खुद ही मेरे साथ चला आया था। जैसे मैं उसे नहीं, बल्कि वह मुझे नीचा दिखाना चाहता हो। ज़ाहिर है, उस समय यह बारीक बात मेरी समझ में नहीं आई होगी। मौके पर ठीक बात मैं कभी सोच नहीं पाता। यही तो मुसीबत है। वैसे मुसीबतें तो और भी बहुत हैं, लेकिन उन सब का ज़िक्र यहाँ बेकार होगा। खैर, माला के सामने उस रोज मैंने इसी किस्म की कोई लंगड़ी सफ़ाई पेश करने की कोशिश की थी, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ था। वह उसे देखते ही बेफर उठी थी। सबसे पहले अपनी बेवकूफ़ी और सारी स्थिति का एहसास शायद मुझे उसी क्षण हुआ था। मुझे उस कमबख्त से कहीं घर से दूर उस सड़क के किनारे किसी न किसी तरह निपट लेना चाहिए था। अगर अपनी उस सहमी हुई खामोशी को तोड़कर मैंने अपनी तमाम मजबूरियाँ उसके सामने रख दी होती, माला का एक खाका सा खींच दिया होता, साफ साफ उसे कह दिया होता, देखो गुरु, मुझ पे दया करो, मेरा पीछा छोड़ दो, तो शायद वहीं हम किसी समझौते पर पहुँच जाते। और नहीं तो वह मुझे कुछ मोहलत तो दे ही देता। छूटते ही दो मोर्चों को एक साथ संभालने की दिक्कत तो पेश न आती। कुछ भी हो, मुझे उसे अपने घर नहीं लाना चाहिए था। लेकिन अब सारी समझदारी बेकार थी। माला और वह एक दूसरे को यूँ घूर रहे थे जैसे दो पुराने और जानी दुश्मन हो। एक क्षण के लिए मैं यह सोचकर आश्वस्त हुआ कि माला सारी स्थिति खुद संभाल लेगी। फिर दूसरे ही क्षण में माला की लानत मलानत की कल्पना कर सहम गया था। अब इस कहानी को थोड़ा समझ लेते हैं। इस कहानी में मैं और वह, ये दोनों किरदार एक ही आदमी के हैं। जी हाँ, जो मैं बनकर कहानी लिख रहा है वही वह भी है।
आप कह सकते हैं ये उसका सबकॉन्शियस माइंड के रूप पे एक व्यक्तित्व है और माला उसकी पत्नी है। विवाह से पहले उसने काफ़ी मार्क्सवादी किस्म का, जो किसी बंधन को ना मानता हो, विवाह जैसी संस्था का मजाक उड़ाता हो, घर परिवार जिसको बंधन लगते हो, किसी एक नौकरी पर टिक ना पाता हो, एक स्वच्छंद जीवन जीने का आदि, इस प्रकार का व्यक्तित्व था। लेकिन विवाह के बाद धीरे धीरे उसने माला यानी अपनी पत्नी के सामने सरेंडर कर दिया है। अब लगभग हर फैसला माला के द्वारा होता है और वो एक निहायत ही शरीफ पति की तरह माला की हर बात मान लेता है। एक दिन वो अपने घर से बाहर घूमने गया और उसका जो ऑल्टर ईगो है, जिसको वह कह रहा है, जो शादी से पहले वह वही था, वो उस पर हावी हो गया और उसी ऑल्टर ईगो के साथ अब वो घर वापस आया है। अब वो उसी व्यक्तित्व में है जिस व्यक्तित्व में आवारा किस्म का स्वच्छंद एक खुला व्यक्तित्व उसका था, उसी में अब वो अपने घर वापस आ चुका है और माला उससे बहुत गुस्सा है। और इन्हीं सारी परिस्थितियों को उसने स्वयं ही यहाँ पे बताया है और स्वयं ही वो मैं बन के कहानी में उपस्थित भी है। अब आगे देखते हैं। तो माला दांत पीसकर कह रही थी, अब कुछ बोलोगे भी? मेरे बच्चे पार्क से लौटकर इस मनहूस आदमी को बैठक में बैठा देखेंगे तो क्या कहेंगे, उन पर क्या असर होगा? उफ, इतना गंदा आदमी, सारा घर महक रहा है, बताओ ना मैं अपने बच्चों से क्या कहूँगी। तो माला अपने पति से ही बात कर रही है और पति ही है जो इस स्थिति में घर पे बैठा है। और माला का तात्पर्य है कि अगर बच्चे अपने पिता को इस रूप में देखेंगे तो उन पर क्या असर पड़ेगा। अब जाहिर है मैं माला को कुछ भी नहीं बता सकता था, सो मैं सिर झुकाए खड़ा रहा। वह मुंह उठाए बहुत देर तक बरसती रही। अब हुआ दरअसल यह था कि उस शाम माला से कुछ दूर अकेला घूम आने की इजाज़त मांगकर मैं यूं ही बिना मतलब घर से बाहर निकल गया था। तो देखिए, अब वो इतने बंधन में है कि घर से बाहर घूम आने की इजाज़त भी वो अपनी बीवी से लेता है। आमतौर पर वह ऐसी इजाज़तें आसानी से नहीं देती और ना ही मैं मांगने की हिम्मत कर पाता हूँ। बिना मतलब घूमना उसे बहुत बुरा लगता है। कहीं भी जाना हो, किसी से भी मिलना हो, कुछ भी करना हो या ना करना हो, मतलब साफ और सही फैसले वह पहले से ही कर लेती है। तो एक खुला व्यक्तित्व अब एक बंधन में जीवन जी रहा है।
मैं उसकी समझदारी की दाद देता हूँ। वैसे घर से दूर अकेला मैं किसी मतलब से भी नहीं जा पाता। माला की सोहबत की कुछ ऐसी आदत सी पड़ गई है कि उसके बिना सब सूना सूना सा लगता है। जब वह साथ रहती है तो किसी किस्म का कोई ऊल जलूल विचार मन में उठ ही नहीं पाता। हर चीज़ ठोस और बामतलब दिखाई देती है। अंदर की हालत ऐसी रहती है जैसे मैं माला के हाथों सजाया हुआ कोई कमरा हो, जिसमें हर चीज़ करीने से पड़ी हो, बेकायदगी की कोई गुंजाइश ना हो। और जब वह साथ नहीं होती तो वही होता है जो उस शाम हुआ, या फिर उसी किस्म का कोई और हादसा, क्योंकि उससे पहले वैसी बात कभी नहीं हुई थी। यानी कि जब तक माला रहती है तब तक ये सेंटर में रहते हैं, और जब माला नहीं रहती तो इनका जो ऑल्टर ईगो है, वो व्यक्तित्व जिसको इन्होंने दबा दिया है, वो इनके ऊपर हावी हो जाता है। तो उस शाम ना जाने किस धुन में मैं घर से बहुत दूर निकल गया था। आमतौर पर घर से दूर रहने पर भी मैं घर के बारे में सोचता रहता हूँ। इसलिए नहीं कि घर में किसी किस्म की कोई परेशानी है। गाड़ी न सिर्फ चल रही है बल्कि खूब चल रही है। बागडोर अब माला जैसी औरत के हाथ में हो तो चलेगी नहीं तो करेगी भी क्या। नहीं, घर में कोई परेशानी नहीं। अच्छी तनख्वाह, अच्छी बीवी, अच्छे बच्चे, अच्छे बारसूख दोस्त, उनकी बीवियां भी खूब हट्टी कट्टी और अच्छी, अच्छा सरकारी मकान, अच्छा खुशनुमा लॉन, पास पड़ोस भी अच्छा, महंगाई के बावजूद दो वक्त अच्छा खाना, अच्छा बिस्तर और अच्छी बिस्तरी ज़िंदगी। मैं पूछता हूँ, इसके अलावा और चाहिए भी क्या एक अच्छे इंसान को। फिर भी अकेला होने पर घरेलू मामलों को बार बार उलट पलट देखने से वैसा ही इत्मीनान मिलता है जैसा किसी भी सेहतमंद आदमी को बार बार आईने में अपनी सूरत देखकर मिलता होगा। मेरा मतलब है कि वक्त अच्छी तरह से कट जाता है और ऊब नहीं होती। यह भी माला के ही सुप्रभाव का फल है, नहीं तो एक जमाना था कि मैं हरदम ऊब का शिकार रहता था। हो सकता है कि उस शाम दिमाग कुछ देर के लिए उसी गुजरे हुए जमाने की ओर भटक गया हो। कुछ भी हो, मैं घर से बहुत दूर निकल गया था और फिर अचानक वह मेरे सामने आ खड़ा हुआ था। कुछ और शायद कितनी ही देर हम सड़क के उस नंगे और आवारा अंधेरे में एक दूसरे से रूबरू खड़े रहे थे। अगर कोई तीसरा उस समय देख रहा होता तो शायद समझता कि हम किसी लाश के सिरहाने खड़े कोई प्रार्थना कर रहे हैं या एक दूसरे पर झपट पड़ने से पहले किसी मंत्र का जाप। वैसे यह सच है, उसे पहचानते ही मैंने तो माला को याद करना शुरू कर दिया था, क्योंकि हर संकट में मैं हमेशा उसी का नाम लेता हूँ। साथ साथ ही वहां से दुम दबाकर भाग उठने की भी ख्वाहिश मन में उठी।
एक उड़ती हुई सी तमन्ना यह भी हुई थी कि वापस घर लौटने के बजाय चुपचाप उस कमबख्त के साथ हो लूँ, चाहे वह जहाँ ले जाना चाहे चला जाऊँ और माला को खबर तक ना हो। इस विचार पर तब भी बहुत चौंका था और अभी भी हैरान हूँ, क्योंकि आखिर उसी से तो पीछा छुड़ाने के लिए मैंने माला की गोद की पनाह ली थी। अगर आज से कुछ बरस पहले मैंने उसके खिलाफ बगावत न की होती तो। लेकिन उस भागने को बगावत का नाम देकर मैं अपने आप को धोखा दे रहा हूँ। मैंने सोचा था और मेरा मुंह शर्म के मारे जल उठा था। मेरा मुंह अक्सर इस आंख में जलता रहता है। अब उसका दो तरीके से मन कर रहा है। एक तो जो उसका ऑल्टर ईगो है, उसका जो सबकॉन्शियस माइंड है, उसका जो दूसरा व्यक्तित्व है, वो उसी के साथ चला जाए। लेकिन दूसरा जो उसका व्यक्तित्व है वो अभी भी भारी है कि नहीं, माला और बच्चों के पास वापस जाना है। अपना हाथ उसके खुरदुरे हाथ में देते हुए और उसकी सांसों की बदबूदार हरारत अपने चेहरे पर झेलते हुए मैंने महसूस किया था जैसे इतनी मुद्दत आवाज़ रह लेने के बाद फिर अपने आप को उसके हवाले कर दिया हो। अच्छी बात है, इस एहसास से जितनी तकलीफ़ मुझे होनी चाहिए थी उतनी हुई नहीं थी। शायद हर भगोड़ा मुजरिम दिल से यही चाहता है कि कोई उसे पकड़ ले। घर पहुंचने तक कोई बात नहीं हुई थी। अपनी खामोशी पे लिपटे हम धीमे धीमे चल रहे थे, जैसे कंधों पर कोई लाश उठाए हुए हों। सो जब माला की डांट डपट सुन लेने के बाद मुंह बनाए मैं वापस बैठक में लौटा तो वह बदजात मज़े से बैठा बीड़ी पी रहा था। एक क्षण के लिए भ्रम हुआ जैसे वह कमरा उसी का हो, उसी का घर है ना, इसीलिए लिखा है। उसे कमरे का जायजा लेते देख मैंने दबी निगाह से उसकी ओर देखना शुरू कर दिया। टांगे समेटे वह सोफे पर बैठा हुआ एक जानवर सा दिखाई दिया। उसकी हालत बहुत खस्ता दिखाई दी, लेकिन उसकी शक्ल अब भी मुझसे कुछ कुछ मिलती थी। एक ही व्यक्तित्व है, एक ही इंसान है, एक इंसान और दो व्यक्तित्व, दो दोहरा व्यक्तित्व इसको कहेंगे। एक मूवी थी परिचय, जिसमें मल्टी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर वाली बीमारी को दिखाया गया है। मुझे उम्मीद है वो आप लोगों ने मूवी ज़रूर देखी होगी। उसी मूवी के जैसा हाल यहाँ पे है। अगर वो मूवी आपने देखी है तो आप कहानी समझ जाएंगे। इस विचार से मुझे कोफ्त भी हुई और एक अजीब खुशी भी महसूस हुई कि उसकी शक्ल अब भी मुझसे कुछ कुछ मिलती है। एक ज़माना था जब वही एकमात्र मेरा आदर्श हुआ करता था। हम दोनों घंटों एक साथ घूमा करते थे। जब हमने बार बार कई नौकरियों से एक साथ इस्तीफ़े दिए थे, कुछ एक से एक साथ निकाले गए थे।
जब हम अपने आप को उन तमाम लोगों से बेहतर और ऊंचा समझते थे जो पिटी पिटाई लकीरों पर चलते हुए अपनी सारी ज़िंदगी एक बदनुमा और रिवायती घरौंदे की तामीर में बर्बाद कर देते हैं, जिनके दिमाग हमेशा उस घरौंदे की चार दीवारी में कैद रहते हैं, जिनके दिल सिर्फ अपने बच्चों की किलकारियों पर ही झूमते हैं, जिनकी बीवियाँ, बेवकूफ़ बीवियाँ दिन रात उन्हें तिगनी का नाच नचाती हैं और जिन्हें अपनी सफ़ेद पोशी के अलावा और किसी बात का कोई गम नहीं होता। कुछ देर में उस ज़माने की याद में डूबा रहा। महसूस हुआ जैसे वह उसी दुनिया से एक पैगाम लाया हो। फिर मुझे उन्हीं रोमानी वीरानों में भटका देने की कोशिश करना चाहता हो जिससे भागकर मैंने अपने लिए फूलों की सेज संवार ली थी। खैर, माला ने कुछ दिनों तक उसकी खातिर तवज्जो की। मेरे कपड़ों में वह अब बिल्कुल मुझ जैसा हो गया था, समझ रहे हैं ना? लेकिन जब माला को जब जब मौका मिलता वह अंदर ले जाकर मुझे डांटने लगती, अब यह मुर्दार यहाँ से निकलेगा भी कि नहीं? जब तक घर में है हम किसी को ना बुला सकते हैं ना किसी के यहाँ जा सकते हैं। मेरे बच्चे कहते हैं कि इस बात करने की इसको तमीज़ तक नहीं है। जब जब ऐसे मौके आते थे तो माला मेरे बच्चे ही कहती थी, जैसे वो सिर्फ उसी के बच्चे हों और अपने लाल को कीचड़ से निकाल लेती हो, कुछ ऐसे। मुझे बुरा लगता था, लेकिन बच्चे गए भी तो अपनी माँ पर ही हैं। हाँ, मैं उसे क्या बताता कि वह क्या चाहता है। कभी कहता थोड़ा सब्र करो, अब जाने की सोच ही रहा होगा। कभी कहता क्या बताऊं, मैं तो खुद शर्मिंदा हूँ। कभी कहता तुमने खुद ही तो उसे सिर पर चढ़ा लिया है, अगर तुम्हारा बर्ताव रूखा होता तो। माला ने अपना बर्ताव तो नहीं बदला, लेकिन चौथे रोज अपने बच्चों सहित घर छोड़कर अपने भाई के यहाँ चली गई। मैंने बहुत रोका लेकिन वह नहीं मानी। उस रोज वह कमबख्त बहुत हंसा था, जोर जोर से, बार बार। अब कहानी का अंतिम हिस्सा। आज माला को गए पांच रोज हो गए हैं। मैंने दफ्तर जाना छोड़ दिया है। वह फिर अपने असली रंग में आ गया है। मेरे कपड़े उतार कर उसने फिर अपना वह मैला सा कुर्ता पजामा पहन लिया है। कहता कुछ नहीं है, लेकिन मैं जानता हूँ कि वह क्या चाहता है। यह मौका फिर हाथ नहीं आएगा। माला चली गई है। बेहतर यही है कि उसके लौटने से पहले तुम भी यहाँ से भाग चलो। उसकी चिंता मत करो, वह अपना इंतजाम खुद कर लेगी। और आज आखिर मैं उसे थोड़ी देर के लिए बेहोश कर देने में कामयाब हो गया हूँ। यानी कि कुछ समय के लिए उसका अपना जो अभी वाला व्यक्तित्व है वो हावी है। अब मेरे सामने दो ही रास्ते हैं। एक यह कि होश आने से पहले मैं उसे जान से मार डालूं, और दूसरा यह कि अपना ज़रूरी सामान बांध कर तैयार हो जाऊं। जो उसे होश आए हम दोनों फिर उसी रास्ते पर चल दें जिससे भागकर कुछ बरस पहले मैंने माला की गोद में पनाह ली थी। अगर माला इस समय यहाँ होती तो कोई तीसरा रास्ता निकाल भी लेती, लेकिन वह नहीं है और मैं नहीं जानता अब क्या करूँ। तो इसी अनिर्णित हिस्से पे कहानी ख़त्म होती है। और जो पंक्तियाँ मैंने प्रारंभ में बोली थी, खुद से खुद की लड़ाई, अगर ये सपना नहीं तो क्या है, खुद ही मैं खुद को देखता, लेकिन फिर भी कभी खुद ही मैं खुद को नहीं देख पाता। आज के लिए बस इतना ही है। उम्मीद है आपको podcast series पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर कीजिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you, thank you very much.